ब्रमचर का नाश वीर का नाश जीवन का नाश है ब्रमचर अगर सही है आपने किसी तरह इदर उदर चे तो यह प्रश्ण नहीं रहेगा जीधर दृष्टी डालोगे उदर जय होती चली जाएगी आज कल के बच्चे नौजवान इसको मनोरण्जन समझते हैं और उनको शला आपको शला देंगे हमें तो अंग्रेजी को सब्द नहीं याद है फ्रस्टेशन हाँ यही जो स्टेशन कह रहे हैं गाड़ी स्टेशन से अलग कर दो तो बोले तुम बहुत सांथ हो जाओगे और फिर अपने काम मिल देखो कैसा उपदेश दिया जा रहा है क्यों यह जो क देते हैं इन पर शायम लाओ आप सामझे लें स्वाइकार करते हैं हमारी बात कि इसमें आपको संसय है हाँ तो आप आप देखो हम आजी सत्संग में बोल रहे थे हमारे रक्त का शुभाव है ऐसे जैसे कट जाना तो उसका शुभाव थोड़ी देर में गाड़ा होने की को गई तो आपको वहाँ डाक्टरी की जरूरत है अगर ऐसे कहीं त्वचा में ऐसे तो उसका शुभाव गाड़ा हो जाना वो थोड़ी ही देर में अपने आपको बांध लेगा क्योंकि रक्त का शुभाव होता है अगर वो बाहर किसी तरह भी आया तो ठंडा होकर गाड़ा हो जाएगा उरोक लेगा इसकी आखिरी परणिती यह वीरे वो शुयं से नहीं निकलता है वो इससे भी गाड़ी वस्तु है वो घर्षण से निकलता है अगर आप उसको गरम न करें चिंतन के द्वारा क्रिया के द्वारा तो नहीं निकलेगा और जब हम उसको तो फिर वो दीवन को नस्ट प्राया इस पर बच्चे बच्चे अध्यानी नहीं देते हैं कि यह कोई मार्ग भी है और परिणाम क्या होता है कि फिर संसार में जिसे डिप्रेशन कहते हैं मानसिक रोग से ग्रशित हो जाते हैं क्योंकि इसका परिणाम यही है या तो आपको प्रमाद और आलश्री ठोकर समाच से अलग पड़ा रहना पड़ेगा और फिर आखिरी क्यात्मत्या कर लें ऐसी सलाह आपका मन देगा ऐसी इस्तिति में पहुंचा देगा इसलिए हमें लगता है जब तक ब्याह नहों तब तक ब्रमचर से रहे ब्याह भी हो जाए तो सहीं हम से रहे यह जीवनी शक्ती है यह किसे की साथ खिलवाज नहीं करना चाहिए पढ़ाए लिखाए वो कैसे तुभे बताए अभी आप छेड़ना मत जैसे लोग केते हैं न उसको जब तक ताप नहीं लगेगा तब तक उबार नहीं हो सकता आपने गलत अभ्यास किया माना दो चार महिने पांच महिने वो अपने अभ्यास हुआ स्पतित होगा लेकिन आप छोड़िए उसका चिंतन छोड़िए उसकी क्रिया छोड़िए अपने आपको ऐसे हो काईने तयार हो जाएगा ओप न दीजिये तो आपके शरीर को अभ्यास हो जाएगा आप दीजिये तो सरीर को अभ्यास हो जाएगा उसकी हानी हो हाँ तुम्हारी शम्ता है तुम्हारी अंग ठीक है तुम स्वस्तो महीने में ऐता है साया जो समयावदी सुचो रक्त की आखिरी परणिती हुआ है वेरे आप क्या कर रहे है रोज कई-कई बार आपका परणाम क्या होगा अगर रोज वो खून निकाला जाए तो आदमी खालत क्या हो जाएगी खून की आखिरी परणिती है अन रश जो हमने पाया उसकी परणिती धिरे धिरे परिवर्तित होते हुए मांस मज़ा रक्त वो आखरी शप्तम धात हो है बीरे और उसके साथ ऐसा खिलवार कैसा जीवन होगा आपका इस पर कोई विचारी नहीं करता समझता है तो कि बाबाजीयों का विशय नहीं है आप मनुष्य शरीर धारी हो आपको भी शयम से चलना है और जब तक ब्यान हो तक तक तो शयम से ही चलना चाहिए बच्चे बच्चियों को तो ग्रेस्ती में अच्छे ग्रेस्त बनेंगे जाकर फिर उनकी हानी नहीं हो पाएगी उतनी अब पहले से तो फिर आप वो पढ़ाई में मन कैसे लगे जब आक पर पास पढ़ाई वाली सामागरी ही नहीं रह पहले क्या होता था जैसे गुर कुलुम है इस्मर्ती आपकी कमजोर हो रही है तो मेदा शक्ति बलवान करने के लिए ब्रामी उसको पिलाई जाती थी ब्रामी है ये चीजें क्यों क्योंकि उनमें इतनी शीतलता उनमें पौश्टिकता है कि वो वीर का बर्दन करके वीर को रोकेंगी खास बात उसमें होती थी अब हम इस बात को ना समझ करके फ्रेंड बनाते हैं और वो वी नास का खेल खेलते हैं जो हमारी शारी सांसारी को परमार्थिक दोनों नती का नास कर देता है अब उस प्रश्ट का क्या होता है अब उसके लिए क्या सला आप सही डंक से अच्छा खाओ प्यो थोड़ा भ्यायायाम करो सबके प्रित्पवित्र भाव अभी आप आनंद में आने लगोगे और जैसी आदते आजकल हो रही आनंद वाली तो है नहीं तो पतन वाली ही हैं चार दोस्त मिलते हैं मदिरा पान करते हैं गांजा अप तो और हो क्या ड्रेक्स फ्रेक्स आप पताओ क्या होगा आप इतना बिस डाल लहें अपने अंदर इसलिए विशहली चीजें डाल लहें और इसी गंदी आहदतें डाल लहें आपका जीवन क्या होगा, कैसा खिलवार किया जा रहा है मनुष्य सरीर से, जबकि ये देव दुरलब देही है, भगवत प्राप्तिक्स के साथ कैसा, तो बच्चों को ना तो शत्संग मिल ला है, ना सास्तुष्वाद्य मिल ला है, ऐसा ही संग मिल ला है, जो पतन का कार, क्या हो रहा है, अच्छा बहुत पढ़े लिखे हो, और सरापी के नाली कीड़े की तरह पढ़े हो, माता पिता का अपमान कर रहे हो, मन मानी बेविचार कर रहे पड़ा लिखाई क्या हुआ पड़ा लिखाई विद्या तो है जो विने पवित्रता, शालिंता, सभ्यता नम्रता ये तो शद्गुन विद्या में आज की रह नहीं रहे पड़े लिखें माता पिता को ऐसे डाट देते जिसे कोई नोकर्षी बात करता है हम स्वतंत हैं, अरे विशेयों के गुलाम तुम कब स्वतंत हो गया? स्वतंत्र तो परम हंसजन होते हैं जिन्होंने इंद्रियों को अब जीत लिया और भगवदा अनंद में मस्त हो वो स्वतंत है इंद्रियों के गुलाम तुम स्वतंत्रो जो भी से जब चाहता है तुम्हें गिराएं तुम स्वतंत्रो मातः, पिता, गुरू, शास्तिन की परतंत्रता स्वाइकार करने वाला ही स्वतंत्रो होता है यह मनमानी आचरण जो आजकल समाज में बिस्त्रित हो रहे ना यह पतन अशांती और पाप का कारण बनते हैं जो बहुत हानी कारण है तो बच्चा साउधानी से रहो जो बच्चा है उसको समाल लो जीवन जब से ग्यान हो जाए तब से अपने को समाल ले पूर में गलती हो पे आगे सुधार लेते हैं जी है